Hello friends, welcome to VUSport match review. और इस वीडियो में हम प्रीव्यू करेंगे UEFA Champions League का मैच जो कि खेला जाएगा बिटवीन Real Sociedad और पेरिस सेंट जर्मन यानी PSG के बीच में। इस वीडियो में फ्रेंड्स हम आपको बताएंगे बेस्ट फैंटेसी कॉम्बिनेशन के बारे में और आपको देंगे कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स और पिक्स स्मॉल लीग के और ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो आपको आपकी टीम बनाने में हेल्प कर सकती हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये कॉन्टेस्ट खेलना है तो ये कॉन्टेस्ट आप फैंटेसी अखाड़ा पर ज़रूर खेलिएगा, जो कि इस वीडियो के स्पॉन्सर भी हैं, because fantasy अखाड़ा आपको देता है जितने भी नॉन मेगा कॉन्टेस्ट है उन सब के लिए लोएस्ट कमीशन। लोएस्ट कमीशन होने की वजह से फ्रेंड्स आपकी जो एंट्री फीस होती है उसका सबसे कम पार्ट, सबसे कम सेगमेंट फैंटेसी अखाड़ा अपने पास रखता है, जिससे आपकी जो सेविंग्स होती है वो आप फ्यूचर के मैचेस में यूज़ कर सकते हैं। So go and check out the Fantasy Akhada app now, link हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।
ये लोएस्ट कमीशन के फर्जी दावे बहुत जगह सुने होंगे, है ना? पर कभी इंडिया के फैंटेसी स्पोर्ट्स का असली अखाड़ा देखा है? वहां पे टीम बनाई है? आओ खेलो फैंटेसी अखाड़ा पर, खुद देखो लोएस्ट कमीशन और हाईएस्ट अर्निंग क्या होती है। जल्दी फैंटेसी अखाड़ा ऐप डाउनलोड करो और जीतो।
आइए फ्रेंड्स, हम लोग चलते हैं देखने अपना बेस्ट फैंटेसी कॉम्बिनेशन इस मैच का। गोलकीपर फ्रेंड्स हमने एलेक्स रोमेरो को लिया है, ये डेफिनेटली नंबर 1 चॉइस कीपर होंगे आज के मैच के लिए, because इन्हें आज ज़्यादा सेव्स करने पड़ सकते हैं। स्पेन में one of the best keepers में इनकी गिनती होती है एंड स्पेशली PSG के इस अटैक के सामने आज इन्हें बहुत ज़्यादा सेव्स करने पड़ सकते हैं। ऑल्दो फ्रेंड्स जो फर्स्ट लेग हुआ था इनका, वो पेरिस सेंट जर्मन अपने होम पे 2-0 के मार्जिन से जीत गई थी। सो आज Real Sociedad को स्कोर करना ही पड़ेगा, वो 2 गोल के डेफिसिट में है तो they will attack and ऐसा हो सकता है कि डोनारुमा को ज़्यादा शॉट्स फेस करने पड़े, बट ओवरऑल क्वालिटी के ऊपर हम लोग रेमिरो को प्रेफर करेंगे, because हमें पता है कि अटैक पेरिस सेंट जर्मन का काफ़ी ज़्यादा बेटर है as compare to Real Sociedad. That's why Remiro important होंगे। आप चाहे तो डोनारुमा को ले सकते हैं, हमें बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होगी, because आनोवेटा पे अपने होम पे they will go for the win, they will go for the attack and पीछे स्पेसेस को PSG exploit कर सकती है। वैसे भी लुइस एनरिके जब बार्सिलोना के मैनेजर थे तो उनका एनोएटा यानी Real Sociedad के होम पे बहुत अच्छा रिकॉर्ड नहीं था, बट स्टिल सेफ होगा कि आप रेमिरो को ही लेके चलें। डिफेंस सेक्शन की बात करें फ्रेंड्स, हमने 3 के 3 PSG के डिफेंडर्स लिए हैं। अशरफ हकीमी हमारे नंबर 1 चॉइस होंगे, इनका ऑफेंसिव थ्रेट बहुत अच्छा है, आगे जाते हुए क्रॉसेस काफ़ी अच्छे डालते हैं, चांस क्रिएशन नंबर्स और असिस्ट पोटेंशियल अच्छा रखते हैं। Same goes for Lucas Hernandez जो लास्ट मैच में बेंच से आए थे, एक्सपेक्टेड है कि आज का मैच स्टार्ट करेंगे। अगर ये सेंटर बैक की तरह खेलेंगे तो आपको पासिंग से अच्छे पॉइंट देंगे और एरियल थ्रेट अच्छा देते हैं, बट अगर ये लेफ्ट बैक की तरह खेलेंगे तो आपको ये अच्छा खासा ऑफेंसिव थ्रेट भी देंगे, because हमें पता है लूकस हर्नांडेज कितने वर्सेटाइल प्लेयर हैं। Luis Enrique generally Lucas Beraldo जो कोरिंथियंस हैं उनको खिला रहे हैं वहाँ पे, बट आज के मैच में एक्सपेक्टेड है कि Hernandez will play as left back and Beraldo will play as the left centre back. And हमने तीसरे डिफेंडर लिया है मार्किनियोस को। Now Marquinhos की एरियल एबिलिटी इन तीनों डिफेंडर्स में सबसे ज़्यादा अच्छी, बट अगर सबसे ज़्यादा एरर प्रोन कोई डिफेंडर है तो मार्किनियोस है, मगर फैंटेसी के हिसाब से अगर बात करें तो आपको ये अच्छा पासिंग वॉल्यूम दे सकते हैं। That's why ये तीन डिफेंडर इंपॉर्टेंट होंगे। अगर आपको Real Sociedad से कोई डिफेंडर लेना है तो आप समवन लाइक जुबेल्डिया को ले सकते हैं for tackle and interception point of view. अगर आपको थोड़ा सा ऑफेंसिव थ्रेट चाहिए तो आप हावी गलान को ले सकते हैं जो कि ऑन लोन आए हैं Real Sociedad from Atletico de Madrid.
अब फ्रेंड्स आइए चलते हैं हम लोग अपना मिडफील्ड सेक्शन देखने। मगर मिडफील्ड सेक्शन देखने से पहले फ्रेंड्स हम आपको बता दें कि VUSport ने लॉन्च किया एनुअल सब्सक्रिप्शन ऑफर। जी हाँ दोस्तों, केवल ₹2999 में मिलेगी आपको पूरे साल की क्रिकेट और फुटबॉल की VUSport की AI generated teams. Now friends ये जो टीम्स हैं ये मल्टीपल मीट्रिक्स को एनालाइज करके बनाई जाती हैं, जिससे आप अच्छी विनिंग्स कर सकते हैं और आप देख भी सकते हैं, चाहे ओसासुना अलावेस का मैच हो, नॉर्थ जायलैंड सिल्कबोर्ग का मैच हो इन the Danish league, या बाकी कोई भी मैच हो अगेंस्ट, कल का मैच भी आप देख लीजिए शेफील्ड यूनाइटेड आर्सेनल, कितनी अच्छी विनिंग्स की हैं ये VUSport की AI generated teams ने। इनके सारे रिजल्ट्स आपके पास हैं, आपको VUSport app पर मिलेंगे। सो जाइए इस पास को खरीदिए और इसका फ़ायदा उठाइए, पूरे साल की टीम्स आपको मिलेगी at a very discounted price. अब फ्रेंड्स हम लोग अपने मिडफील्ड की बात करें तो हमने मिडफील्ड में PSG से दो मिडफील्डर लिए हैं जो कि हैं विटीनिया और Ousmane Dembele. Now Ousmane Dembele friends PSG के highest number of chances create किए इन्होंने इस सीजन, जब से बार्सिलोना से आए इन्होंने PSG में अच्छी फॉर्म दिखाई है। गोल स्कोरिंग फॉर्म तो इनकी बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, but creativity point of view से ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है PSG के लिए। That's why आपकी टीम के लिए मस्ट है होंगे। And same goes for Vitinha जो कि लास्ट सीजन तक अच्छा नहीं खेल रहे थे, बट अंडर लुइस एनरिके इनका फिर से इमरजेंस हुआ है। अच्छी फॉर्म है इनकी, काफ़ी ज़्यादा असिस्ट नंबर्स अच्छे हैं, tackle interception numbers are okay, goal scoring form भी इनकी डिसेंट है, पासिंग से आपको अच्छे पॉइंट दे सकते हैं। सो हर एवेन्यू से आपको पॉइंट देंगे। That's why Vitinha becomes an important pick. अगर आपको ज़ायर एमरी इनकी जगह पिक करना है तो आप उन्हें भी पिक कर सकते हैं। अगर हम बात करें Real Sociedad से तो हमने ब्राइस मेंडेस और मार्टिन जुबिमेंडी को लिया है। Now Bryce Mendes friends काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे आज के मैच में Real Sociedad के लिए, because Sociedad की जो मेन क्रिएटिविटी का बर्डन है, जो मेन टैकलिंग और इंटरसेप्शन का वेट है, वो पूरा ब्राइस मेंडेस संभालेंगे। बेसिकली ये एक मेन क्रिएटिव आउटलेट का काम करेंगे सोसिएडाड के लिए। अगर आज उन्हें कुछ भी अच्छा करना है ऑफेंसिवली या इवन डिफेंसिवली तो ब्राइस मेंडेस और जुबिमेंडी पे काफ़ी रियलाई करेंगे। जुबिमेंडी के फ्रेंड्स अगर हम बात करें तो इनके टैकल इंटरसेप्शन नंबर्स बेस्ट है, definitely one of the world's best midfielder है। अगले सीजन ये डेफिनेटली किसी एक बड़े क्लब में जा सकते हैं। जुबिमेंडी आपको mainly defensive point of view से अच्छे पॉइंट दे सकते हैं, स्पेशली आज के मैच में जहां एक्सपेक्टेड है कि PSG के पास ज़्यादा बॉल होगी and Zubimendi will be given the task to win the balls because obviously Real Sociedad को आज अटैक करना पड़ेगा। सो ये चार मिडफील्ड ऑप्शन आपकी टीम के लिए सेफ हो सकते हैं। अब फ्रेंड्स हम लोग अपने फॉरवर्ड सेक्शन की तरफ चलते हैं, मगर फॉरवर्ड सेक्शन पर जाने से पहले फ्रेंड्स हम आपको बता दें VUSport के नए फीचर के बारे में जो कि है 25 ग्रैंड लीग टीम्स का फीचर। जी हाँ दोस्तों, आपको VUSport की AI generated grand league teams मिलेगी हर बड़े मैच की, फिर चाहे वो क्रिकेट का मैच हो या फुटबॉल के मैच हो, आज का UEFA Champions League का मैच हो, आपको 25 के 25 ग्रैंड लीग टीम्स मिलेगी जिन्हें आप यूज़ करके अपने ग्रैंड लीग्स में लगा सकते हो और अच्छी विनिंग्स कर सकते हैं। सो इस फीचर को जाइए देखिएगा और ज़रूर फ़ायदा उठाइएगा। इसके साथ ही अगर आपको कुछ एडिशनल इंसाइट चाहिए, कुछ और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप VUSport का टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको match insights, updates, player short map, heat map etcetera सभी चीज़ें आपको मिलती हैं। So go and check out now, link हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं।
फॉरवर्ड सेक्शन की फ्रेंड्स अगर हम बात करें तो हमने किलियन एम्बापे को लिया है। Now friends एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि किलियन एम्बापे डेफिनेटली अब अगले समर में जा रहे हैं PSG से। एंड लास्ट के जो दो मैचेस हुए PSG जो उन्होंने ड्रॉस पिकअप करे हैं उसमें लुइस एनरिके ने किलियन एम्बापे को एक मैच बेंच पे रखा था और दूसरे मैच में उन्होंने हाफ टाइम पे सब्सटीट्यूट कर दिया था। So definitely things are not very good between Kylian Mbappe and PSG। And Enrique ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोला भी है कि we have to start a life without Kylian Mbappe. So बहुत ज़्यादा किलियन एम्बापे वो ट्रस्ट नहीं करते, मगर ऐसा रिपोर्ट्स आ रही है पेरिस के मीडिया से कि दोनों के बीच में एक ट्रूस साइन हुआ है कि यूएफा या यूरोपियन चैंपियनशिप के जो मैचेस है उसमें Kylian Mbappe will start an important role play करेंगे, because आपको पता है कि PSG ने अभी तक कुछ भी नहीं जीता है। Mbappe would definitely like to end his PSG career एक अच्छे नोट पे। सो एम्बापे स्टिल इस मैच में one of the best goal scoring outlet है, one of the best captaincy outlet है। हमें बहुत ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है कि कितना ज़्यादा ट्रबल कर सकता है अगर उनका दिन हुआ। सो ये आपकी टीम में तो मस्ट है होने चाहिए। इसके साथ फ्रेंड्स हमने दो अटैकर्स लिए हैं Real Sociedad के, because we are not expecting कि इस मैच में PSG clean sheet रखेगी। Sociedad will go for it, आराम से वो 2-3 गोल स्कोर कर सकते हैं। इनफैक्ट फ्रेंड्स वो 2-3 गोल तो नहीं बट 1-2 गोल वो स्कोर कर सकते हैं। एंड उसमें ताकेफुसा कुबो की पेस और मिकेल ओयारज़ाबाल की क्लिनिकलनेस की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होगी, स्पेशली कंसिडरिंग कि PSG के पास जो फॉरवर्ड ऑप्शन है जैसे रैंडल कोलो मुआनी या रामोस बहुत अच्छे फॉर्म में नहीं है। सो इन दोनों प्लेयर्स को हम रिलाई करेंगे। दोनों के गोल कंट्रीब्यूशन नंबर्स इस सीजन Real Sociedad के लिए काफ़ी अच्छे हैं, ऑल्दो सोसिएडाड का recent form is not that good, but still इन दोनों प्लेयर्स को हम आपकी टीम्स में रिकमेंड करेंगे। अगर आपको ड्रॉप करना है किसी को तो आप ओयारज़ाबाल को ड्रॉप करके एक एक्स्ट्रा PSG का अटैकर ले सकते हैं अगर आपको लग रहा है कि वो स्कोर करेंगे, जैसे समवन लाइक रैंडल कोलो मुआनी। तो फ्रेंड्स ये था हमारा एक स्मॉल लीग के लिए एक सेफ सॉर्ट ऑफ कॉम्बिनेशन। थोड़े बहुत जो हमने चेंजेस बताए हैं वो आप कर सकते हैं देख के, जैसे एक एक्स्ट्रा PSG का अटैकर ले सकते हैं by the place of Real Sociedad का अटैकर, ये सब चेंजेस आप कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स आइए चलिए हम लोग देखते हैं अपने कुछ टॉप कैप्टनसी पिक्स इस मैच के। सो टॉप कैप्टनसी पिक्स में फ्रेंड्स हमने Kylian Mbappe and Ousmane Dembele को लिया है। नाउ दोनों इंपॉर्टेंट है। डेम्बेले जहां पूरी तरह से क्रिएटिव ओवरलोड संभालेंगे PSG का, तो किलियन एम्बापे की फिनिशिंग क्लिनिकलनेस हमें बिल्कुल पता है, इनके बिना कैप्टनसी जाना स्मॉल लीग में बहुत ज़्यादा रिस्की साबित हो सकता है। So Mbappe and Dembele becomes one of the most obvious choices. अगर हम अपने डिफरेंशियल कैप्टनसी पिक्स की बात करें तो हमने ब्राइस मेंडेस और विटीनिया को दिया है। Brais Mendez friends because Real Sociedad का जितना भी क्रिएटिविटी का बर्डन है वो संभालेंगे, इसके साथ ही वो डिफेंसिव वर्क रेट भी अच्छा देते हैं, की पासेस बहुत ज़्यादा करते हैं जिससे आपको चांस क्रिएशन के पॉइंट्स मिलते हैं। सो ब्राइस मेंडेस एक इंट्रीगिंग डिफरेंशियल कैप्टनसी का ऑप्शन हो सकते हैं, स्पेशली अगर आप चाह रहे हैं या आपको लग रहा है कि इस मैच में Real Sociedad कुछ अच्छा कर सकती है। And Vitinha same goes for PSG, आपको एक सेफ स्कोर और 25 to 30 to 35 points देंगे। सो आपकी टीम के लिए अच्छे डिफरेंशियल कैप्टनसी के पिक बन जाएंगे ये। अगर अपने ग्रैंड लीग पिक्स की बात करें तो हमने जावी गालान को लिया है जो कि एटलेटिको डी मैड्रिड से लोन पे आए Real Sociedad में, आते उन्होंने बहुत ही अच्छी फॉर्म दिखाई है, डिफेंसिव वर्क रेट अच्छा देते हैं, ऑफेंसिवली बहुत अच्छे हैं, क्रॉसेस काफ़ी ज़्यादा अच्छे ये डालते हैं। So Javi Galan becomes one of the most important pick. Last season ये Real Sociedad के प्लेयर ऑफ the month का अवार्ड भी इन्होंने जीता था। एंड इसके साथ ही फ्रेंड्स हमने वॉरेन जायर एमरी को लिया है जिनका फॉर्म थोड़ा सा डगमगाया in the recent months under Luis Enrique.
मगर आज का मैच परफेक्ट है अगर उन्हें फॉर्म में वापस आना है, because PSG obviously 2-0 up है एंड ज़ायर एमरी जैसा बॉक्स टू बॉक्स मिडफील्डर जिनके रन्स को सोसिएडाड बहुत ज़्यादा अच्छे से ट्रैक नहीं कर पाती है, वो आराम से आज के मैच में स्कोर कर सकता है। सो ये दो हमारे ग्रैंड लीग के इंपॉर्टेंट पिक्स बन जाएंगे। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा fantasy preview for the UEFA Champions League match between Real Sociedad and Paris Saint Germain यानी PSG। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करिएगा। हम आपसे मिलते हैं फ्रेंड्स फिर से अगले वीडियो में, तब तक के लिए all the very best for this match. Thank you.